हैप्पी गार्डनिंग फ्रेंड्स, इक्सोरा फूल रहा है। क्लेंचो ने बहुत सारे बेबी प्लांट्स प्रोड्यूस कर दिए हैं। नेक्स्ट ईयर इससे ढेरों प्लांट्स मल्टीप्लाई कर सकते हैं। इक्सोरा की बहुत हार्ड प्रूनिंग कर दी थी, इतना ज़्यादा इसे काटना नहीं चाहिए था। तो जितनी ब्रांचेस बची हैं उनमें फूल आ रहे हैं। आंवले का पेड़ हरा भरा हो गया है, गर्मियों वाला सनफ्लावर खूब फूल रहा है और इसके तो सैकड़ों प्लांट्स निकल आए थे। ये खूबसूरत सा वाइट पॉपी, यहाँ ये बोट लिली लगा दी है गेट के पास एक। पॉपी अभी बहुत फूल रहा है, ढेरों फूल आ रहे हैं पॉपी में। कुछ टेम्परेचर बढ़ने के साथ ही मोगरे में ग्रोथ शुरू हो गई है। विंटर फ्लावर्स ख़त्म होने के साथ ही गर्मियों वाली पौध लगाएंगे। बहुत सारे प्लांट्स हैं गर्मियों के। ये रेड हिबिस्कस फिर इसे वॉश कर दिया है। पीस लिली लगी है जो कि जामुन के पत्तों तले ढकी हुई है। 24 घंटे जामुन के पत्ते फॉल करते रहते हैं। यहाँ जामुन के नीचे ड्रेसिना की कुछ वैरायटीज़ लगाई थी, इन्हें बहुत तेज़ धूप की ज़रूरत नहीं पड़ती है इसलिए तो भी ये धूप की खोज में इसकी टहनियाँ बहुत लंबी लंबी हो जाती हैं। ड्रेसिना के ऊपर मैंने अलग से सुंदर वीडियोस बनाए हैं, आप उन्हें ज़रूर वॉच करें। और ये कोलियस मेरा फेवरेट फर्न। यहाँ ये देसी जरबेरा लगा है और सेंसेविरिया की छोटी वाली वैरायटी लगी है, साथ ही ये स्पाइडर प्लांट भी लगा दिया है। यहाँ गमले में एस्पेरेगस लगाया है, मेरा फेवरेट प्लांट है। बहुत ही खूबसूरत नाजुक सी इसकी पत्तियाँ होती हैं, गार्डन को डेकोरेट करता है ये। और कैना लिली फूलते ही रहती है, नो केयर प्लांट है, कोई देखभाल नहीं मांगती है। वॉल्सम के भी प्लांट्स निकलने लगे हैं, सदाबहार खूब निकला हुआ है कॉस्मोस। और ये डार्क वाली मधुमालती और ये कैना लिली, इसका फॉलेज बहुत खूबसूरत पत्तियाँ इसकी होती हैं। ये अलमांडा की बेल है जो कि गर्मियाँ शुरू होने पर फूलती है। और ये गेंदा लगाया था, बिल्कुल इनके बीच में गैप ही नहीं दिखाई दे रहा है, बहुत फैल गया है, ढेरों कलियों और फूलों से लदा हुआ है। गेंदे में ढेरों वैरायटीज़ आती हैं, नन्हा सा गेंदा से लेकर बहुत बड़ा गेंदा तक। गेंदा जाफरी, गेंदा हजारी, माछी गेंदा, गेंदा गोल्डन गेंदा। डहेलिया अच्छी फ्लावरिंग कर रहा है, इसके एक डेढ़ फीट के प्लांट्स आए थे मेरे पास। डहेलिया को कटिंग से और सीड से और इसके ट्यूबर तीनों तरह से प्रोपोगेट किया जा सकता है। यदि आप इसके प्लांट को बचा पाते हैं नेक्स्ट ईयर के लिए तेज़ बारिश से, तो नेक्स्ट ईयर आप इसकी कटिंग लगा सकते हैं। इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया है, आप मेरे चैनल पर जाकर चेक कर सकते हैं और फ्री में आप इसके ढेरों प्लांट्स खुद ही बना सकते हैं। इसे कटिंग से लगाने पर ही इसका प्लांट सबसे अच्छा रिजल्ट देता है। सीज़न ख़त्म होने के बाद आप इसकी ट्यूबर को सेव करके रख सकते हैं और नेक्स्ट ईयर आप इसे अक्टूबर या नवंबर फर्स्ट वीक में लगा दें तो ये कुछ दिनों तक पानी देते रहेंगे तो ये इसका प्लांट अपने आप ग्रो कर जाएगा। मिट्टी में गोबर की पुरानी खाद तो है ही, और बैकग्राउंड में आप देख सकते हैं नीम का पेड़, बड़े-बड़े ट्रीज़ के पत्ते झड़ते रहते हैं जिनके ऊपर वेस्ट डिकम्पोजर का छिड़काव किया जाते रहता है और वो अच्छा खासा उन्हें पत्तियों का खाद प्लांट्स को मिल जाता है। और रिज़ल्ट आप देख रहे हैं, काफ़ी घने हो गए हैं प्लांट्स सभी तरह के और काफ़ी फ्लावरिंग फ्रूटिंग काफ़ी अच्छी हो रही है। यहाँ ये टमाटर निकल आया है अपने आप और खूब फल रहा है।
किचन वेस्ट का लिक्विड फर्टिलाइज़र डालने के कारण उसमें टमाटर के पौध अपने आप तैयार हो जाती है, जिसे मैंने एक कॉर्नर में लगा दिया था और खूब फूलने लगा है ये। यहाँ ये सनफ्लावर लगा है गर्मियों वाला और बहुत फूल रहा है और ये तपती गर्मी में भी इसके फूल लहलहाते रहते हैं। जब गर्मियों में सारा गार्डन उजाड़ हो जाता है, सारे ही फ्लावरिंग प्लांट्स सूख जाते हैं तो ये गार्डन को सजा कर रखता है। इसकी हरी हरी पत्तियों के बीच इसके ब्राइट पीले फूल बहुत ही प्यारे लगते हैं। डहेलिया खूब फूल रहा है, पीछे बैकग्राउंड में आप देख सकते हैं नीम का पेड़ लगा है। बड़ी बड़ी ट्रीज की पत्तियाँ गिरते रहती हैं, जो कि खाद बनकर प्लांट्स को पोषण देती हैं। डहेलिया के लगभग एक डेढ़ फीट लंबे प्लांट्स मेरे पास आए थे, जिन्हें लगाने के लिए करीब दस इंच गहरा गड्ढा खोदा गया था, जिनमें ट्राइकोडर्मा पाउडर और थोड़ा सा वर्मी कंपोस्ट डाल दिया था। गहरा गड्ढा खोदने के कारण इसकी जड़ों को फैलने की बहुत अच्छी जगह मिल गई और प्लांट बहुत स्टेबल रहा, झुका या गिरा नहीं और प्लांट ने बहुत अच्छी ग्रोथ ली। ये बहुत पुराना हिबिस्कस है, पंद्रह साल से भी ज़्यादा पुराना होगा। हमेशा फूलों और कलियों से लदा रहने वाला ये हिबिस्कस पूजा के लिए भरपूर फूल मिल जाते हैं इससे। यहाँ गर्मियों का सनफ्लावर बहुत फूलने लगा है, ढेरों कलियाँ और फूल लदे हुए हैं। तेज़ तपती गर्मियों में जब सारे फ्लावरिंग प्लांट सूख जाएँगे, तब इसकी हरियाली और इसके ब्राइट फ्लावर्स गार्डन को सजा कर रखेंगे। इसके सीड कलेक्ट किए जा सकते हैं फूल ड्राई होने पर। वैसे यदि आपको अधिक फ्लावरिंग चाहिए तो इसके सूखे फूलों को हटाते रहें, बाद में आप छोड़ सकते हैं। इसके सूखे फूलों से बीज अपने आप गिर जाते हैं, जो कि नेक्स्ट सीज़न में अपने आप ही ग्रो कर जाते हैं। यहाँ ये एक एलोवेरा इतने सारे प्लांट्स के बीच में इतना खुश हो गया है कि उसकी सेहत ही सुधर गई है। ग्रो नहीं कर रहा था और यहाँ जब प्लांट सारे लगा दिए तो बहुत मोटा हो गया है। और यहाँ पर बहुत खूबसूरत पेंटस लगा है, देसी रोज़ लगा है। पेंटस के ऊपर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगी, इसका प्रोपोगेशन कैसे करते हैं, कैसे लगाते हैं इसे। और यहाँ पर ये गड्ढे किए हुए हैं, नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगी कि क्यों किया गया है इस, ये गड्ढे इस तरह से। और गेंदा बहुत फैल रहा है और काफ़ी हेल्दी हो है अभी, बिल्कुल गैप नहीं दिख रहा है बीच में। और ये टमाटर बहुत लदा हुआ है, मुझे फ्री में बोनस मिला है ये टमाटर, मैंने लगाया ही नहीं था, अपने आप ही उग गया है और खूब फल रहा है। पकने ही वाला है, कुछ ही दिन में इसे हार्वेस्ट कर लेंगे। घर का टमाटर बहुत टेस्टी लगता है, ऑर्गेनिक होता है। और यहाँ पर गंधराज लगा है, इसके ऊपर इतने सारे प्लांट्स लगे हुए हैं, टमाटर, सनफ्लावर। इसके फूलने का सीज़न आ गया है, इसलिए इसकी भी केयर करनी पड़ेगी। बहुत ही प्यारी इसकी खुशबू होती है, जैसा इसका नाम है गंधराज, वैसे ही इसकी खुशबुओं का राजा है इसका फूल वाकई। और फूल भी बहुत खूबसूरत घना सा होता है। ना चाहते हुए भी टमाटर की और भी पौध निकल आई है, उसे भी यहाँ लाकर लगा देंगे। फला हुआ टमाटर देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है। डहेलिया बहुत अच्छा फूल रहा है। इसकी मैंने पिंचिंग कर दी थी प्लांट की, तो सोचा था कि ये प्लांट ज़्यादा लंबा नहीं होगा, लेकिन इतना अच्छा इसको खाद मिला कि ये रुका नहीं, बहुत ग्रो कर गया। अच्छा हाइट इसने ले ली, नॉर्मल जैसे लंबा होता है वैसे ही लंबा हो गया ये।
लेकिन यह है कि पिंचिंग करने से काफ़ी घनी फ्लावरिंग हो रही है। अभी भी बहुत कलियाँ आई हैं, बहुत कलियाँ चिटकी हुई हैं इसमें। ये पॉपी बहुत फूल रहा है, पॉपी भी। फ्रेंड्स, एक इंपॉर्टेंट टिप देना चाहूँगी जो मैंने डहलिया के साथ इस बार एक्सपीरियंस की है। डहलिया के करीब एक डेढ़ फीट लंबे प्लांट्स मेरे पास आए थे, जिन्हें लगाने के लिए करीब 10 इंच गहरा गड्ढा खोदा गया था और उसमें थोड़ा सा ट्राइकोडर्मा पाउडर और वर्मी कंपोस्ट डाल दिया था। कुछ गहराई में लगाने के कारण इसका प्लांट बहुत स्टेबल रहा, झुकाया गिरा नहीं। और बड़ी बात यह कि इसकी जड़ों को फैलने की बहुत अच्छी जगह मिल गई, जिसके कारण प्लांट की ग्रोथ बहुत अच्छी हुई और प्लांट में फ्लावरिंग भी बहुत अच्छी हुई। डहलिया को आप गमले में भी लगा सकते हैं। थोड़ा सा बड़ा गमला यूज़ करें, आठ दस इंच का गमला। उसमें एक एक भाग सैंड, सॉइल और कंपोस्ट मिला लें। उसमें थोड़ी नीम खली या फिर कोई फंजीसाइड पाउडर हो तो वो मिक्स करके अच्छे वेल्डन मिक्स में से लगाएँ। और अब ये हैवी फीडर प्लांट होता है क्योंकि इसका विंटर का सबसे बड़ा फूल इसका डहलिया का ही होता है, इसलिए इसे खाद की अच्छी ज़रूरत होती है। धूप इसे पूरे दिन की चाहिए। पानी तो इसमें इतना ही डालें कि मिट्टी में मॉइस्चर बना रहे, लेकिन इसे पूरे दिन की धूप और खाद अच्छी चाहिए। इसे रेगुलर बेसिस पे आपको खाद देना पड़ेगा, गमले में लगाते हैं तो। और गमले में भी ये बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है। बाकी आप इसकी पिंचिंग करते रहें, खाद देते रहें और इसके वो दिन भर की धूप यदि आप प्रोवाइड करेंगे तो गमले में भी ये बहुत अच्छी फ्लावरिंग करेगा। खाद के रूप में इसमें किचन वेस्ट का लिक्विड फर्टिलाइज़र आठ दस दिन में डालते रहते हैं। फिर अगले हफ्ते कुछ दाने डीएपी के डाल दिए, जैसे एक प्लांट में आठ दाने नौ दाने डाल सकते हैं आप डीएपी के। और इसके अलावा फिर अगले हफ्ते चेंज कर कर के जैसे सरसों खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र भी आप डाइल्यूट करके डाल सकते हैं। मिर्च और बैंगन की पौध आई थी, जिसका मैंने वीडियो शेयर किया था आपके साथ। तो मिर्च तो मैच्योर है और फल रही है काफ़ी अच्छी, और अधिक तेज मिर्च नहीं है, खाने पर क्रंची लगती है। साथ ही बैंगन भी लगा दिया है और बैंगन तो अभी बड़ा होने में टाइम है। वीडियो लंबी हो रही है इसलिए यहाँ पर इसे स्टॉप कर रहे हैं। बड़ा गार्डन होने के कारण काफ़ी लंबा वीडियो बन गया है, जिसे दो पार्ट में डिवाइड कर दे रहे हैं। गार्डन बड़ा है फ्रेंड्स, वीडियो एक ही बार में थोड़ा लंबा हो जा रहा है, इसलिए इसे दो पार्ट में डिवाइड कर दे रहे हैं। इसका नेक्स्ट पार्ट ज़रूर देखिएगा। तब तक के लिए बाय, अपना खूब सारा ख्याल रखें। Thank you.